Friends, welcome to my channel. आज मैं आपको दो ऐसे दिग्गज स्टॉक्स बताने वाला हूँ जिसमें आप लोग वेल्थ क्रिएशन के लिए पैसा लगा सकते हो। मुझे ऐसा लगता है ये दोनों दिग्गज स्टॉक आपको बहुत ही बड़ी वेल्थ बना के दे सकते हैं। तो अगर आप लोग इन दोनों दिग्गज स्टॉक्स में इन्वेस्टेड हैं तो लॉन्ग टर्म के लिए इन दोनों दिग्गज स्टॉक्स को अपने पोर्टफोलियो में शामिल कीजिए। अगर नहीं इन्वेस्टमेंट है तो आप लोग इन्वेस्टमेंट कीजिए, क्योंकि ये दोनों बहुत ही बड़े मल्टी बैगर स्टॉक बनेंगे फ्यूचर में। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर, जो जानते हैं दोनों मल्टी बैगर स्टॉक्स के बारे में। तो मैंने आज जो पहला दिग्गज स्टॉक चूज किया उसका मार्केट कैपिटल आप लोग देख सकते हो 1286 करोड़ का मार्केट कैपिटल है, आप लोग देख सकते हो। करेंट प्राइस की बात कर लिया जाए तो आप लोग करेंट प्राइस भी देख सकते हो, 1228 का करंट प्राइस चल रहा है। 52 वीक हाई है 1485 का और 52 वीक लो 115 का आप लोग देख सकते हैं। बात करें पिछले एक सालों के ट्रेंड की तो आप लोग पिछले एक सालों का ट्रेंड भी देख सकते हो, क्या शानदार मोमेंटम आपको डिलीवर करके दिखाया है दिग्गज स्टॉक, आप लोग देख सकते हो। अभी थोड़ा कंसोलिडेशन चल रहा है तो आप लोग देख सकते हैं। अगर आप लोग लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर हो तो आप लोग इस दिग्गज स्टॉक्स में जरूर इन्वेस्टमेंट कीजिए। ये एक केमिकल सेक्टर से बिलोंग करती है और आप लोग को पता होगा केमिकल सेक्टर में हमेशा पैसा बनता ही है। अगर आप लोग इन्वेस्टर हैं तो बिल्कुल भी सेल मत कीजिए। गिरावट आता है इस स्टॉक में और भी करेक्शन आता है तो इन्वेस्टमेंट कीजिए, क्योंकि बहुत ही बड़ा मल्टी बैगर स्टॉक है ये। तो चलिए जान लेते हैं इस दिग्गज स्टॉक के क्वार्टरली रिजल्ट्स देख लेते हैं। बात करें क्वार्टरली रिजल्ट्स की तो आप लोग क्वार्टरली रिजल्ट्स भी देख सकते हो। जून 2021 में जो सेल्स ग्रोथ जनरेट किए थे 132 करोड़ के जनरेट किए थे, जो सितंबर 2021 में 134 करोड़ के हो गए, जो पॉजिटिव बात हो रही है आप लोग देख सकते हो। ऑपरेटिंग प्रॉफिट आप लोग देख लो, जून 2021 में 20 करोड़ के ऑपरेटिंग प्रॉफिट जनरेट किए थे, जो सितंबर 2021 में 22 करोड़ के हो गए, जो पॉजिटिव बात होती है आप लोग देख सकते हैं। ईपीएस की बात कर लिया जाए तो जून 2021 में जो ईपीएस स्टॉक का था वो 10.01 का था, जो सितंबर 2021 में 12.60 का हो गया, जो पॉजिटिव बात होती है आप लोग देख सकते हैं। नेट प्रॉफिट भी आप लोग देख सकते हो, जून 2021 में जो नेट प्रॉफिट इस दिग्गज स्टॉक ने जनरेट किए तो 11 करोड़ के जनरेट किए थे, जो सितंबर 2021 में बढ़कर 14 करोड़ के हो गए। तो आप लोग देख सकते हो ओवरऑल आपको बहुत ही शानदार क्वार्टर रिजल्ट डिलीवर करके दिया है मल्टी बैगर स्टॉक, आप लोग देख सकते हो किसी भी क्वार्टर में कम भी नहीं रहा, जो पॉजिटिव बात होती है स्टॉक की ग्रोथ के लिए आप लोग देख सकते हैं। बात करें स्टॉक के CAGR की, तभी इस स्टॉक को लिस्ट हुए टेन ईयर्स नहीं हुए, इसलिए टेन ईयर फाइव ईयर का CAGR शो नहीं करेगा। बात करें पिछले तीन सालों के CAGR की तो आप लोग पिछले तीन सालों का CAGR देख सकते हो, मल्टी बैगर CAGR आपको डिलीवर कर चुका है, वन हंड्रेड फोर्टीन परसेंट के CAGR डिलीवर कर चुका है पिछले तीन सालों में, आप लोग देख सकते हो। और बात करें पिछले एक सालों के CAGR की तो कमाल के CAGR आपको प्रोवाइड कर चुका है पिछले एक सालों में, आप लोग देख सकते हो 605% के CAGR डिलीवर कर चुका है पिछले एक सालों में, जो बड़ी बात होती है, पॉजिटिव बात होती है, आप लोग देख सकते हो।
बात करें स्टॉक के शेयर होल्डिंग पैटर्न की तो आप लोग शेयर होल्डिंग पैटर्न भी देख सकते हैं। प्रमोटर ने देख सकते हो आप लोग क्या दबा के होल्डिंग इस दिग्गज स्टॉक्स में लेके बैठे हुए seventy four point zero nine percent का स्टेक प्रमोटर ही लेके बैठे हुए हैं, आप लोग देख सकते हो। एफ़ आई पब्लिक के पास जो होल्डिंग है वो twenty five point seven six percent की होल्डिंग पब्लिक लेके बैठे हुए हैं, आप लोग देख सकते हो। तो आप लोग देख सकते हो प्रमोटर भरोसा कर रहे हैं इस केमिकल स्टॉक्स पे तो आप लोग भी ज़रूर भरोसा कीजिए और long term के लिए इस दिग्गज स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में शामिल करोगे, तभी बहुत ही बड़ी वेल्थ बना पाओगे आप लोग। तो चलिए जान लेते हैं इस मल्टी बैगर स्टॉक का नाम क्या है। तो मैंने आज जो दिग्गज स्टॉक चूज़ किया है, उस स्टॉक का नाम आप लोग के स्क्रीन के सामने आ चुका है। यस्सो इंडस्ट्री लिमिटेड आप लोग देख सकते हो। बात करें आज के मोमेंटम की तो आज आप लोग देख सकते हो zero point seven six percent का अपसाइड था। बात करें पिछले एक महीनों के ट्रेंड की तो आपको ten point four three percent के रिटर्न्स ऑलरेडी प्रोवाइड कर चुका है। बात कर ले पिछले एक सालों के रिटर्न्स की तो सिक्स हंड्रेड एट परसेंट के मल्टी बैगर रिटर्न्स आपको प्रोवाइड कर चुका है दिग्गज स्टॉक आप लोग देख सकते हो। और साथ ही आपके पैसे को सात गुना खर्च चुका है। एक साल में पैसा सात गुना ऑलरेडी खर्च चुका है। बात करें पिछले तीन सालों के रिटर्न्स की तो आप लोग पिछले तीन सालों का रिटर्न्स भी देख सकते हो। Eight hundred eighty six point one three percent के मल्टी बैगर रिटर्न्स आपको डिलीवर कर चुका है दिग्गज स्टॉक आप लोग देख सकते हो। और करीबन आपके पैसे को दस गुना कर दिया। कितना? तीन सालों में पैसा दस गुना ऑलरेडी खर्च चुका है केमिकल स्टॉक। तो अगर आप लोग यस्सो इंडस्ट्री में इन्वेस्टेड हैं तो long term के लिए इस दिग्गज स्टॉक को शामिल कीजिए। अगर नहीं इन्वेस्टेड हो तो ज़रूर पैसा लगाइए। अगर बड़ी वेल्थ बनाना चाहते हो तो investment तो करना पड़ेगा ही आपको इस दिग्गज स्टॉक्स में। तो चलिए जान लेते हैं मैंने दूसरा कौन सा दिग्गज स्टॉक चूज़ किया तो मैंने आज जो दूसरा दिग्गज स्टॉक चूज़ किया, स्टॉक का नाम आप लोग के स्क्रीन के सामने आ चुका है, इंडियन एनर्जी एक्सचेंज लिमिटेड। इसको आई एक्स के नाम से भी लोग जानते हैं। बात करें आज के मोमेंटम की तो आज आप लोग देख सकते हो two point zero two percent का अपसाइड था। बात करें पिछले एक सालों का रिटर्न्स की तो आप लोग पिछले एक सालों का रिटर्न्स भी देख सकते हो two hundred thirty six point four three percent के मल्टी बैगर रिटर्न्स आपको प्रोवाइड कर चुका है दिग्गज स्टॉक आप लोग देख सकते हो। तीन सालों के रिटर्न्स की बात करिए तो तीन सौ साठ परसेंट का रिटर्न्स ऑलरेडी प्रोवाइड कर चुके जो पॉजिटिव बात होती है आप लोग देख सकते हो। चार सालों के रिटर्न्स की बात करें तो तीन सौ पचहत्तर परसेंट के मल्टी बैगर रिटर्न्स आपको प्रोवाइड कर चुका है दिग्गज स्टॉक आप लोग देख सकते हो। चार सालों में पैसा आपका करीबन पाँच गुना खरीद दिया। तीन चार सालों में पैसा पाँच गुना ये दिग्गज स्टॉक्स भी खरीद चुके हैं। तो आप लोग अगर इंडियन एनर्जी एक्सचेंज में इन्वेस्टेड हो तो long term के लिए इस दिग्गज स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में शामिल कीजिए। अगर गिरावट आता है तो आप लोग इस स्टॉक को बिल्कुल भी सेल मत कीजिएगा, नहीं तो आप लोग बाद में बहुत ही पछताओगे। इंडियन एनर्जी एक्सचेंज बहुत ही बड़ा मल्टी बैगर स्टॉक बनेगा long term में, ये आपको एक लाख परसेंट का रिटर्न दे सकता है। तो आप लोग यस्सो इंडस्ट्री लिमिटेड और इंडियन एनर्जी एक्सचेंज में जरूर investment कीजिए। ये दोनों स्टॉक एक बहुत ही बड़े मल्टी बैगर स्टॉक हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में नए मल्टी बैगर स्टॉक के साथ। आपका दिन शुभ हो, धन्यवाद।